या देवी सर्वभूतेषु शक्ति रूपेण संस्थिता, नमस्तस्यै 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 नमो नमः। आज के दिन की शुरुआत मैं माँ को याद करके ही करूँगी, क्योंकि आज से नव दुर्गा स्पेशल शुरू हो रहा है। दो दिन बाद यानी कि परसों से पवित्र नवरात्र आरंभ हो रहे हैं। लेकिन मैं हर बार की तरह आपको एक दिन पहले ही यानी कि एडवांस में पूरी तैयारी करवा दूंगी। घट स्थापना से लेकर माँ को प्रसन्न करने वाले एक एक अचूक उपाय तक सब कुछ नवरात्र की शक्ति स्पेशल में बताया जाएगा। आप जानते हैं आपको क्या बताया जाएगा? आपको एक दिन पहले ही कैसे पूजा करनी है, कैसे भोग कराना है, माँ के बीज मंत्र, महामंत्र सब कुछ बताया जाएगा। आपको कहीं और जाने की ज़रूरत नहीं है। एक दिन पहले शो देखिए, अगले दिन माँ को प्रसन्न करते जाइए। ये नवरात्र आपके लिए माँ की कृपा ज़रूर लाएगा। आज से मैं आपको रोज़ नवरात्र के पांच महा उपाय बताऊंगी। कम से कम आपको डेली नवरात्र से जुड़े हुए महा उपाय करने चाहिए। तो मुझे बताइए कि नवरात्र के पावन दिन चल रहे हैं, मैं रोज़ आपको नवरात्र के महा उपाय बताऊंगी, तो फिर आज भी बताना शुरू करूंगी। चलिए बात करते हैं आज के पहले महा उपाय की। क्या जीवन पर कोई संकट आ गया है? ऐसे में रास्ता ही नहीं मिल रहा। एक साबुत पानी वाला नारियल लीजिए, उसे अपने सिर से 21 बार एंटी क्लॉकवाइज घुमाकर किसी मंदिर की आग में डाल दीजिए। ये उपाय आप मंगलवार और शनिवार को ही करें। ऐसा पांच बार करें, आप पर कोई भी संकट हो वो टल जाएगा। नवरात्र आरंभ होने से पहले ही आपको मां दुर्गा के नौ रूपों के नौ बीज मंत्र बता रही हूँ, ताकि आपसे कहीं कोई गलती ना होने पाए। नवरात्र में अगर आपने माँ के बीज मंत्रों का जाप नहीं किया तो कोई भी लाभ नहीं मिलेगा। किसी पूजा में उनका बीज मंत्र बहुत ज़रूरी होता है, उसके बिना कोई भी पूजा अधूरी होती है। पहली देवी है माँ शैलपुत्री, उनका बीज मंत्र है ह्रीम शिवाय नमः। दूसरी है माँ ब्रह्मचरणी, उनका बीज मंत्र है ह्रीम श्रीम अंबिकाय नमः। माँ का तीसरा स्वरूप है माँ चंद्रघंटा और उनका बीज मंत्र है ऐं श्रीम शक्तये नमः। माँ का चौथा रूप है माँ कुष्मांडा और उनका बीज मंत्र नोट कीजिए ऐं ह्रीम दैव्य नमः। माँ का पांचवा रूप है माँ स्कंद माता, जिनका बीज मंत्र है ह्रीम क्लीम स्वामिनाय नमः। माँ का छठा स्वरूप है माँ कात्यायनी और उनका बीज मंत्र है क्लीम श्रीम त्रिनेत्राय नमः। माँ का सातवां रूप है माँ कालरात्रि और इनका बीज मंत्र है क्लीम ऐं श्रीम कालिकाय नमः। माँ का आठवां रूप है माँ महागौरी और उनका बीज मंत्र है श्रीम क्लीम ह्रीम वरदाय नमः। और माँ का नौवां स्वरूप है माँ सिद्धिदात्री और उनका बीज मंत्र है ह्रीम क्लीम ऐं सिद्धे नमः। हर भक्त को बीज मंत्र की एक माला का दिन में जाप जरूर करना चाहिए, बिना भूले कीजिए, बहुत फायदा होगा।
नवरात्र पर सिर्फ व्रत रखने से कुछ नहीं होगा, आपको नवरात्र का अर्थ भी जानना पड़ेगा। अगर नहीं जानते हैं तो कोई बात नहीं, अब मैं आपको बताती हूँ कि नवरात्र आखिर होता क्या है। देखिए, मान्यताएं खुद भी जानिए और अपने बच्चों को भी बताइए, तभी तो उनके मन में भक्ति का अंकुर फूटेगा। आदिशक्ति दुर्गा माँ की पूजा, आराधना, साधना और उनके समर्पण का त्यौहार नवरात्रि कहलाते हैं, जिसे माँ के नौ रूपों का नौ दिन तक गुणगान और शक्ति की भक्ति की जाती है। पुराणों में मान्यता है कि सबसे पहले भगवान श्री राम ने लंका विजय के ठीक दस दिन पहले इन शारदीय नवरात्रों में माँ भगवती की पूजा अर्चना की थी। तभी से सनातन धर्म का मुख्य त्यौहार बन गया। इन नवरात्रों को आदि शक्ति को समर्पण करते हुए जो भी भक्त इनमें साधना करता है वो दसों महाविद्याओं की प्राप्ति कर सकता है। माँ उसका कदम कदम पर कल्याण करती हैं। देखिए, वैसे तो उन्होंने शारदीय नवरात्रों में पूजा की थी, लेकिन चैत्र नवरात्र भी उतने ही इम्पोर्टेंट है। आइए नवरात्र से जुड़ा हुआ आज का दूसरा महा उपाय जानते हैं। क्या शनि संकट से मुक्ति चाहते हैं आप? सात शनिवार को किसी भी नदी के पास नारियल को छोड़ दीजिए। ध्यान रहे, लगातार सेवन सैटरडेज आपको करना है, इसमें कहीं कोई आपका विलंब नहीं होना चाहिए, कुछ छूटना नहीं चाहिए। कंसेक्यूटिव सैटरडेज। नारियल छोड़ते समय आपको इस मंत्र का जाप भी करना है, ओम राम दूताय नमः। अब आपको नवरात्र में झाड़ू का एक खास उपाय बताने जा रही हूँ। आपको रोज नवरात्र से जुड़े कुछ नए और सटीक उपाय बताऊंगी, ध्यान से सुनते जाइएगा। आज झाड़ू का एक उपाय जानिए। जो अमावस्या आ रही है कल, चैत्र अमावस्या, उसमें आपको पुराना सा कोई भी झाड़ू घर से बाहर रख देना है। इसके बाद नवरात्रि वाला जो पहला दिन हो, अब आपको घट स्थापना करनी है। आपको कल घट स्थापना का मुहूर्त भी बताऊंगी, इसको ध्यान से सुन लीजिएगा। जो झाड़ू आप कल बाहर रखेंगे पुराना वाला, इस झाड़ू को आप घट स्थापना से पहले अपने घर में वापस अंदर रख लीजिएगा। अगर झाड़ू की एंट्री आपके घर में मुखिया, मतलब मुखिया जो है वो लेकर करे तो बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद रहता है। ये झाड़ू आपके लिए बहुत ही शुभ होगा। आपको बस एक ही पुराना झाड़ू बाहर करना है और एक ही नया झाड़ू आपको घर में लाना है। ऐसा ना करें कि आप अपने घर के सारे पुराने झाड़ू फेंक दें, ऐसा नहीं करना है। बहुत सारे झाड़ू नए लाइएगा, ऐसा कुछ भी ना करें। आप एक ही झाड़ू, पुराना झाड़ू बाहर करें और एक ही नया झाड़ू लाएं। अगर हो सके तो इस झाड़ू के हर रोज़ आपको अपने घर में लगाना है, इससे आपके घर में धन वर्षा होने लगेगी। झाड़ू पर पैर नहीं रखना, झाड़ू को उल्टा नहीं रखना, झाड़ू को इस तरह रखें कि कुछ करते हैं तो वो ज़रूर बाहर रहे, बाकी समय वो अंदर लेटा हुआ होना चाहिए। ये सब करने से झाड़ू का अपमान होता है, माता लक्ष्मी का अपमान होता है, उनकी कृपा आप पे नहीं मिलती। आपको कभी भी झाड़ू को टापना नहीं है और ना ही उसके ऊपर आपको पैर रखना है।
एक बात का और ध्यान रखें कि सूर्यास्त होने के बाद कभी भी झाड़ू और पोछा गलती से भी नहीं लगाना चाहिए। जिस तरह सूर्यास्त होता है उसी तरह आपकी तकदीर भी अस्त हो सकती है। अगर आप शाम के बाद झाड़ू या पोछा लगाते हो तो हमारे पुराणों में कहा गया है कि सूर्यास्त के बाद झाड़ू नहीं लगाना चाहिए, इसीलिए सूर्यास्त के बाद झाड़ू और पोछा ना लगाएं। एक बात का और ध्यान रखें कि जब भी आप घर में झाड़ू फेरें तो वो गीली नहीं होनी चाहिए। किसी भी गीली जगह पर आपको झाड़ू नहीं फेरना चाहिए। अगर आप गीली जगह पर झाड़ू फेरते हैं तो हो सकता है आपके घर में धन वर्षा ना हो, फाइनेंशियल क्राइसिस आ जाए। तो इन सभी बातों को आपको ध्यान रखना होगा। बहुत सारे व्यूअर्स ने मुझसे पूछा है कि उनको सपनों में झाड़ू आता है। अगर आपके सपने में भी झाड़ू आता है तो इसका ये संकेत है कि आपको धन की हानि होने वाली है, आपके साथ कुछ भी गड़बड़ ना हो, इसके लिए आपको सीधा उपाय करना है। वो ये क्या है जानिए। नवरात्र में आप एक रोज़ दिया जलाएं और ईश देवता का ध्यान करें। माँ लक्ष्मी माता जो भी आपकी गलती हुई उनसे माफ़ी मांगे माँ लक्ष्मी से, और आपको अपनी गलती का पछतावा है और आगे से ऐसी गलती नहीं करेंगे। और झाड़ू का दान किसी धर्म स्थान में दीजिए। रोज़ आपको ऐसा करना है तो आपको इसका कोई भी नेगेटिव इम्पैक्ट नहीं होगा। और प्रार्थना करें कि हे लक्ष्मी माँ, हे ईश देव, हे मेरे पितृ, साथ साथ मेरे से जो भी गलती हुई उसकी सारी सज़ा मुझे और मेरे परिवार वालों को ना दो। मेरे से जो गलती हुई, मुझसे जो गलती हुई उसको सुधारने की पूरी कोशिश मैं करूँगा या करूँगी। अक्सर काफ़ी लोग अपने घर में झाड़ू चेंज नहीं करते हैं, पुरानी झाड़ू का इस्तेमाल ही करते चले जाते हैं। तो आप झाड़ू को टाइम टाइम पर चेंज करते रहिए, इससे माँ लक्ष्मी और कुबेर भगवान आप पर खुश रहेंगे। अब नवरात्र से जुड़ा हुआ आज का तीसरा महा उपाय जान लीजिए। सवाल ये है कि क्या बार बार नौकरी चली जाती है? ऐसे में नारियल के छिलकों को छिलकर उसकी भस्म तैयार करें और उसमें आप नारियल का ही पानी मिलाकर उसकी एक पेस्ट तैयार करें। इसको सात पुड़ियाँ बना लें। इसके सात पुड़ियाँ बनाकर चार पुड़ियाँ घर के चारों कोने में रख दीजिए और उसमें से एक पुड़िया घर की छत पर और एक पीपल की जड़ पर और एक अपनी पॉकेट में रख लीजिए। ये सावधानी रखें कि इस पर किसी की नज़र और परछाई ना पड़े, आपकी पक्की नौकरी लग जाएगी। क्या आप जानते हैं आपको नवरात्र के नौ दिन क्या करना है और क्या नहीं करना है? छः तारीख से नवरात्र आरंभ हो रहे हैं, लेकिन मैं आज ही इसलिए बता रही हूँ ताकि आपसे भूल कर भी कोई ऐसी गलती ना हो जाए जिससे माँ नाराज़ हो जाए या आपको कृपा ना मिले। जहाँ तक संभव हो नौ दिन तक व्रत करें। कुछ भी हो जाए मैं आपको सलाह यही दूंगी कि नौ दिनों तक लहसुन प्याज का सेवन ना करें अगर व्रत नहीं भी कर सकते। ये तामसिक भोजन की श्रेणी में आता है। कैंची का प्रयोग जहाँ तक हो सके कम से कम करें। दाढ़ी, नाखून और बाल कटवाना नौ दिन तक बंद करें। निंदा, चुगली, लालच और झूठ से बचें। माँ के मंदिर में अन्न वाला भोग प्रसाद अर्पित ना करें। आपको नवरात्र में क्या नहीं करना है नोट कर लिया ना आपने। अब साथ में ये भी जान लीजिए कि आपको नवरात्र में क्या-क्या करना है।
जितना हो सके लाल रंग के आसन, लाल रंग के फूल, लाल रंग के कपड़ों का इस्तेमाल करिए, क्योंकि लाल रंग माँ को बहुत ज़्यादा प्यारा है। सुबह और शाम माँ के मंदिर में या अपने घर के मंदिर में दिया ज़रूर जगाइए। पॉसिबल हो तो वहीं बैठकर माँ का पाठ करें, दुर्गा सप्तशती और दुर्गा चालीसा का पाठ पढ़ें। साथ ही हर दिन माँ की आरती और थाल सजाकर आरती करें। और एक बात, माँ को हर दिन फूल माला ज़रूर चढ़ाइए। नौ दिन तक मन में व्रत रखें, अष्टमी नवमी पर विधि विधान से कंजक पूजें और उनसे आशीर्वाद ज़रूर लीजिए। घर पर आई किसी भी कन्या को खाली हाथ बिल्कुल विदा ना करें। नवरात्रों में माँ दुर्गा के नाम की ज्योति अवश्य जलाएं। अखंड ज्योत जला सकते हैं तो बहुत अच्छा है, नहीं तो सुबह शाम ज्योत ज़रूर जलाइए। ब्रह्मचर्य के व्रत का पालन कीजिए, संभव हो तो ज़मीन पर सोइए। नवरात्रों में नौ कन्याओं को आखिरी नवरात्र में घर बुलाकर भोजन कराइए। नौ कन्याओं को नौ दुर्गा रूप मानकर पूजा करें और आवभगत करें। नवरात्र से जुड़ा हुआ क्या है चौथा महा उपाय, अब जान लेते हैं। सवाल यह है कि क्या गरीबी दूर नहीं हो रही है? ऐसे में हर शुक्रवार को सुबह जल्दी उठकर नहाने के बाद श्री गणेश और धन की देवी महालक्ष्मी की पूजा करें। पूजन में एक नारियल रखें। पूजा के बाद इस नारियल को तिजोरी में रख दें। रात के समय इस नारियल को निकालकर किसी गणेश मंदिर में चढ़ाएं। साथ ही श्री गणेश से गरीबी दूर करने की प्रार्थना करें। ऐसा कम से कम पांच शुक्रवार करें, आपको बहुत आराम मिलेगा। नवरात्र के पहले मैंने तय किया कि हर भक्त को माँ के नौ रूपों की पूरी जानकारी दी जाएगी, क्योंकि जब तक आप अपनी माँ को नहीं पहचानेंगे, नहीं जानेंगे, तब तक उन्हें समझ कैसे पाएंगे और उनकी कृपा कैसे पाएंगे। अब आप भी सुनिए और अपने बच्चों को भी ज़रूर बताइए। माँ का पहला रूप है माँ शैलपुत्री। ये पर्वत हिमालय की बेटी हैं और माँ दुर्गा में पहले रूप हैं। पिछले जन्म में ये राजा दक्ष की पुत्री थी। एक बार दक्ष ने भगवान शिव को आमंत्रित किए बिना बड़े ही यज्ञ का आयोजन कर लिया और देवी सती वहां पहुंच गई और तर्क वितर्क करने लगी। उनके पिता ने उनके पति भगवान शिव का अपमान जारी रखा। सती भगवान का अपमान सह न सकी और अपने आप को यज्ञ की आग में भस्म कर दिया। दूसरे जन्म में वो हिमालय की बेटी पार्वती हेमावती के रूप में जन्म लेती हैं और भगवान शिव से विवाह करती हैं। अब उनका दूसरा रूप जानिए। माँ दुर्गा का दूसरा रूप है माँ ब्रह्मचरणी। ब्रह्मचरणी शब्द को तोड़कर देखें तो ब्रह्मा शब्द का अर्थ है तप, और माँ ब्रह्मचरणी की मूर्ति बहुत ही सुंदर है। उनके दाहिने हाथ में गुलाब और बाएं हाथ में पवित्र पानी के बर्तन का कमंडल है। माँ ब्रह्मचरणी पूरे उत्साह से, पूरे एक्साइटमेंट से भरी हुई हैं। तीसरी शक्ति का नाम है चंद्रघटा, जिनके सर पर आधा चंद्रमा आधा चांद है और बजती घंटी है। ये शेर पर बैठी संघर्ष के लिए तैयार रहती हैं। इनके माथे पर एक आधा, जैसे हम बोलते हैं, चांद है, ये खूबसूरत सा चांद है। ये आकर्षक और चमकदार है। तीन आंखों और दस हाथों में दस हथियार पकड़े रहती हैं और इनका रंग सुनहरा है। माँ बहुत हिम्मती हैं और उनके भक्तों को भी हिम्मत मिलती है। आगे आपको माँ के छह रूपों की जानकारी दूंगी, लेकिन पहले एक और बात।
माँ के तीन स्वरूपों की जानकारी मैंने आपको दे दी, बाकी के छह रूप बाकी हैं, आइए उनकी बात भी कर लेते हैं। माँ के चौथे रूप का नाम है माँ कुष्मांडा। ब्रह्मांड की निर्माता के रूप में ये जानी जाती हैं। इनके प्रकाश में फैलने का निर्माण होता है। ये सूर्य की तरह सभी दस दिशाओं में चमकती रहती हैं। इनके पास आठ हाथ और सात प्रकार के हथियार हैं। इनके हाथ में चमकते रहते हैं ये हथियार। इनके दाहिने हाथ में माला होती है और वो ये शेर पर सवारी करती हैं। माँ के पांचवें स्वरूप का नाम है माँ स्कंद माता। हिमालय की पुत्री, इन्होंने भगवान शिव से शादी कर अच्छे से अपने जीवन को व्यतीत किया और इनका बेटा था जिसका नाम स्कंद था, यानी कि कार्तिकेय। देवताओं के सेना के ये प्रमुख थे। स्कंद माता आग की देवी हैं। उनकी तीन आंखें और चार हाथ हैं। ये सफ़ेद रंग की हैं और कमल पर बैठी रहती हैं। इनके दोनों हाथों में कमल रहते हैं। माँ दुर्गा का छठा रूप है माँ कात्यायनी। एक बार एक महान संत थे, ठीक है, ये संत जो थे ये बहुत ही ज़्यादा प्रसिद्ध थे। उन्होंने देवी माँ की कृपा प्राप्त करने के लिए लंबे समय तक तपस्या करी। उन्हें देवी के रूप में एक बेटी की आशा व्यक्त करी माँ से। उनकी इच्छा के अनुसार माँ ने इस इच्छा को पूरा करते हुए माँ कात्यायनी का जन्म उनके घर पर लिया और माँ दुर्गा के रूप का निर्माण हुआ। अभी तीन और रूपों की जानकारी देना बाकी है, आगे बताऊंगी। पहले एक और बात, माँ के नौ रूपों में से छह रूप तो आपने जान लिए। आइए अब आपको माँ के तीन और रूपों के बारे में बताती हूँ। माँ दुर्गा का सातवां रूप है माँ कालरात्रि। ये कालरात्रि की तरह है, इनके बाल बिखरे होते हैं, ये चमकीले भूषण पहनती हैं और तीन उज्जवल आंखें हैं। हजारों आग की लपटों में ये निकलती हैं। जब भी सांस लेती हैं तब मृत शरीर पर ये सवारी करती हैं। सांस लेती हैं तो आग निकलती हैं। इनके दाहिने हाथ में उत्सरा तेज तलवार है और इनका जो निचला हाथ है वो आशीर्वाद लिए हुए आशीर्वाद मुद्रा में है। इनके हाथ में जलती हुई मशाल भी है। इनके बाएं हाथ में, इनके निचले बाएं हाथ में भक्तों के लिए निडर बनती है, निडर मुद्रा है। माँ का आठवां स्वरूप है माँ महागौरी। ये एक शंख, चंद्रमा और जैस्मीन के रूप में बिल्कुल सफ़ेद हैं। ये आठ साल की हैं और इनके गहने और वस्त्र सफ़ेद और साफ होते हैं। इनकी तीन आंखें हैं, इनकी सवारी बैल है और इनके चार हाथ हैं। इनके निचले बाएं हाथ की मुद्रा निडर है, ऊपर के बाएं हाथ में त्रिशूल और ऊपर के दाहिने हाथ में डफ है और निचला दाहिना हाथ आशीर्वाद शैली में है। ये शांत और शांतिपूर्ण है। माँ का नौवां स्वरूप है माँ सिद्धिदात्री। माँ सिद्धियों को दात करने वाली हैं। इनके पास कई अद्भुत शक्तियाँ हैं। ये कहा जाता है कि देवी पुराण में भगवान शिव को सब सिद्धियां इन्हीं से मिली। महाशक्ति की पूजा करने से उनकी कृतज्ञता के साथ शिवजी का आधा शरीर देवी का बन गया था और वो अर्धनारेश्वर के रूप में प्रसिद्ध हुए। माँ सिद्धिदात्री की सवारी शेर है और उनके चार हाथ हैं। चलिए बात करते हैं आज की स्पेशल एस्ट्रो टिप का। नवरात्र से पहले अपने घर के हर कोने को गंगा जल से साफ कर लीजिए। चारों कोनों पे घर के कपूर जलाने पर आपके घर की शुद्धि हो जाती है। नया साल शुरू हो रहा है, इससे अच्छा मौका नहीं होगा।
फेसबुक पर आशीष सिंह ने अपनी प्रॉब्लम हमारे साथ शेयर की है। आशीष सिविल सर्विसेज के लिए तैयारी कर रहे हैं, जिस पर वो अपने लक को चमकाना चाहते हैं, उपाय चाहते हैं। आपको डेली सूर्यदेव को जल देना है, 108 बार ओम सूर्याय नमः का जाप करना है। राइट हैंड में रिंग फिंगर के नीचे यहाँ पर आपको डेली केसर से और हनुमान जी की बॉडी से जो तिलक आता है उससे तिलक करना है और मेहनत करनी है, ज़रूर आपका काम बनेगा। एंटरटेनमेंट की बात हम बाद में करेंगे। कल के दिन अपने दिन को अच्छा करने के लिए क्या करें, अपनी राशि के हिसाब से जानिए। सबसे पहले मेष राशि की बात। मेष राशि के लोग छोटी लड़कियों को गिफ्ट दें, लक साथ दे रहा है आपका 60%। वृषभ राशि के लोग ज़मीन पर बैठकर खाना खाइए, किस्मत साथ दे रही है आपका 62%। मिथुन राशि के लोग माथे पर केसर का तिलक लगाएं, भाग्य साथ दे रहा है आपका 64%। कर्क राशि के लोग हनुमान जी को याद कीजिए आप, लक साथ दे रहा है आपका 65%। सिंह राशि के लोग नीले रंग के कपड़े पहनिए, लक साथ दे रहा है आपका 67%। कन्या राशि के लोग सलाद में टमाटर ज़रूर खाइए, भाग्य साथ दे रहा है आपका 75%। तुला राशि के लोग नॉनवेज को अवॉइड कीजिए, किस्मत साथ दे रही है आपका 77%। वृश्चिक राशि के लोग सुबह उठकर जूस पीजिए आप, भाग्य साथ दे रहा है आपका 71%। धनु राशि के लोग डॉग को रोटी खिलाइए, किस्मत साथ दे रही है आपका 69%। मकर राशि के लोग शाम को घर में धूप जलाएं, भाग्य साथ दे रहा है आपका 74%। कुंभ राशि के लोग घर में शिवजी की कल फोटो है तो ज़रूर पूजिए, नहीं है तो लगाएं, लक साथ दे रहा है आपका 68%। और मीन राशि के लोग सुबह उठकर कल पानी, ढेर सारा पानी पिए, किस्मत साथ दे रही है आपका 76%। अब शो का पांचवा और आखिरी महा उपाय क्या है ये जान लेते हैं। सवाल ये है कि क्या बटुए में पैसा नहीं टिकता आपके? ऐसे में किसी भी शुभ दिन गणेश जी और महालक्ष्मी की विधि विधान से चौकी सजाएं, चावल की ढेरी पर तांबे का कलश रखें और एक लाल कपड़े में नारियल लपेटकर उस कलश में इस तरह रखें कि उसके आगे का पार्ट दिखाई दे। अब दो बड़े दीपक जलाएं, एक घी का और एक दूसरा तेल का। एक दीपक चौकी के दाहिने ओर और दूसरी मूर्तियों के चरणों में रखें। इसके अलावा एक छोटा दीपक गणेश जी के पास रखें। इसके बाद विधि विधान से पूजा करें, आपके बटुए में कभी पैसे खत्म नहीं होंगे।